हेलो, कैसे हैं आप लोग? तो welcome to Centum Academy YouTube channel, जहां पे हम आपके लिए लेके आते हैं हर दिन एक नया सवाल in art of problem solving. तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़ें। क्वेश्चन में है cot square pi by two m plus one plus cot square two pi by two m plus one डा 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 till cot square m pi by two m plus one. If this is equal to m times 2m minus alpha by beta, then alpha plus beta equal to which of the following? Basically ये integer type सवाल है। दोस्तों मैं आपको पहली बात तो ये बता देना चाहूँगा कि ये सवाल ट्रिग्नोमेट्री का है ही नहीं। जी हाँ, आपको जान के ये सरप्राइजिंग लगेगा कि ये सवाल ट्रिग्नोमेट्री का है ही नहीं। ये सवाल एक्चुअली कॉम्प्लेक्स नंबर और ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ इक्वेशन से जुड़ा हुआ सवाल है। जाना चाहेंगे कैसे? तो आइए देखते हैं, बने रहिए सॉल्यूशन में अंत तक। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं स्टार्ट करूंगा डी मोइवरेज थ्योरम से। हम सबको मालूम होगा डी मोइवरेज थ्योरम, हम लोगों ने पढ़ाई है डी मोइवरेज थ्योरम। तो डी मोइवरेज थ्योरम में हम लोगों ने देखा है कि cos theta plus i sine theta, if you raise it to a power of n, जहां पे n एक इंटीजर है, तो दोस्तों ये सिंप्लीफाई होके आता है cos of n theta plus i sine n theta, correct. कुछ इसी चीज का इस्तेमाल मैं यहां भी करने वाला हूं, आइए देखते हैं कैसे। तो दोस्तों यहां पे अगर मैं किसी भी complex number cos theta plus i sine theta पर पावर n चढ़ाता हूं तो मैं इसको बाइनोमियल थ्योरम की तरह भी लिख सकता हूं, करेक्ट। हम लोगों ने बाइनोमियल थ्योरम पढ़ा ही हुआ है। तो बाइनोमियल थ्योरम से अगर आप इसको एक्सपैंड करोगे तो आपको मिलेगा n C zero cos to the power of n theta और i sine theta to the power zero, जिसको लिखने की बिल्कुल ही आवश्यकता नहीं है। दूसरा टर्म होगा n C one cos to the power n minus one theta into i sine theta, ठीक है। उसी प्रकार से
तीसरा टर्म भी लिख लेते हैं जल्दी जल्दी, n C two cos to the power n minus two theta i sine theta square. तीसरा टर्म होगा n C three cos to the power n minus three theta i sine theta cube, correct. और ये सिलसिला चलता जाता है जब तक हम लोग लास्ट टर्म तक ना पहुंच जाए। लास्ट टर्म होगा दोस्तों यहाँ पे n C n i sine theta to the power of n, okay.
तो दोस्तों अगर इस एक्सपेंशन में हम रियल टर्म और इमेजिनरी टर्म्स को सेपरेट कर लें तो आपको दिखेगा कि हर ऑल्टरनेटिंग टर्म रियल है और दूसरा ऑल्टरनेटिंग टर्म्स आपका इमेजिनरी है, क्योंकि उनमें उनमें आई मौजूद है, ठीक है। तो रियल वाले को पहले लिख लेते हैं। रियल वाला क्या होगा, n C zero cos to the power n theta, फिर होगा n C two cos to the power n minus two theta into minus Minus one sine square theta, क्योंकि आई स्क्वायर माइनस वन हो जाएगा। तो दोस्तों हम यहाँ क्या करेंगे, यहाँ पे एक चुपके से माइनस वन बैठा देंगे और साइन स्क्वायर थीटा, राइट। तो अगला टर्म होगा वो तो पॉजिटिव होगा, n C four cos to the power n minus four theta sine to the power four theta and so on. हालांकि मैं पूरा इन टर्म लिखने में इंटरेस्टेड नहीं हूँ, मैं सिर्फ इमेजिनरी वाले टर्म्स पे अब यहाँ पे फोकस करूँगा। पता करते हैं क्यों। तो इमेजिनरी वाले टर्म्स क्या होंगे, इमेजिनरी वाला टर्म स्टार्ट होगा सेकेंड टर्म से, जो कि है आपका n C one cos to the power n minus one theta sine theta, ठीक है। फिर होगा आपका एन सी थ्री, यहाँ भी आपको एक माइनस साइन मिलेगा दोस्तों, माइनस आई, क्योंकि आई क्यूब हो जाएगा माइनस आई, तो एन सी थ्री और आई तो हम लोगों ने ऑलरेडी निकाल लिया है, तो उसको आई को लिखने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है, ठीक है। सो कुछ इस प्रकार से आपका इमेजिनरी वाला पार्ट बन के आएगा, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, तो यहां तक तो किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी। अब दोस्तों हम तो ये जानते हैं कि ये जो एक्सपेंशन है ये अंत आपको ये मिल के आता है, करेक्ट। मतलब कि इस पूरे के ट-, पूरे टर्म को क्या हम लोग कंपेयर कर सकते हैं cos n theta plus i sin n theta as per our De Moivre's theorem, De Moivre's theorem, ठीक है। नाम भी लिख देता हूं, De Moivre, it's a French word, Moivre, De Moivre's theorem, ठीक है। तो डी मोइवरेज थ्योरम के अनुसार क्या हम कह सकते हैं कि ये कि पूरा का पूरा जो बाइनोमियल एक्सपेंशन है वो कंपेयर हो जाएगा cos n theta plus i sin n theta के साथ। इसका मतलब क्या कि we can compare the real and the imaginary part. So let's compare the imaginary parts on both the sides. तो इमेजिनरी पार्ट को कंपेयर करते साथ हमें मिलता है sine of n theta is equal to n C one cos to the power n minus one theta sine theta minus n C three cos to the power n minus three theta sine cube theta plus n C five cos to the power n minus five theta sine to the power five theta and so on. ठीक है, यहां तक तो किसी को कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगी। चलिए अब क्या करते हैं, जो राइट साइड टर्म है उसमें से हम लोग sine to the power n theta common निकाल लेते हैं, ठीक है। तो प्रत्येक टर्म से अगर हम sine to the power n theta निकालें तो दोस्तों आप मेरे साथ सहमत होंगे कि ये जो पहला टर्म होगा वो होगा n C one cot to the power n minus one theta, ठीक है। दूसरा टर्म होगा minus n C three cot to the power n minus three theta, तीसरा टर्म होगा plus n C five cot to the power n minus five theta and so on, ठीक है। कोई दिक्कत की बात नहीं है, मैं लास्ट टर्म पे ज़्यादा फोकस नहीं कर रहा हूँ। डॉट डॉट का मतलब ये नहीं है कि वो इन्फिनिटी तक जाएगा, मैं लास्ट टर्म पे बस फोकस नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे। ओके, अब दोस्तों क्या करते हैं, क्वेश्चन को आइए फिर से देखते हैं। क्वेश्चन में कॉट तो जनरेट हो चुका है, बट यहाँ पे हमें two m plus one produce करना है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं यहाँ पे n को एक odd number two m plus one घोषित कर देता हूँ, राइट, क्योंकि ये तो आइडेंटिटी है, आप n की वैल्यू कोई भी नंबर रख सकते हैं, ऑड इवन क्या फ़र्क पड़ता है। तो अगर मैं n की जगह पे टू एम प्लस वन रख दूं, राइट, तो दोस्तों देखिए क्या बन के आएगा। यहाँ मिलेगा two m plus one C one cot to the power, यहाँ देखिए समझिए, यहाँ पे n माइनस वन हो जाएगा टू एम, ठीक है, नेक्स्ट हो जाएगा two m plus one C three cot to the power, अच्छा टू एम प्लस वन में से थ्री आप घटाओगे तो आपको मिलेगा टू एम माइनस टू, ठीक है। उसी प्रकार से अगला टर्म होगा two m plus one C five cot to the power of two m minus four ड ड ड ड ड, ओके, ड ड ड ड ड मतलब ये लास्ट टर्म तक जाएगा, जो कि मैं इंटरेस्टेड नहीं हूं अभी लिखने में। तो दोस्तों यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आपसे कहनी है, ध्यान से सुनिएगा। अगर हम थीटा को pi by two m plus one से रिप्लेस कर दें इस पर्टिकुलर आइडेंटिटी में, जी हाँ ये एक आइडेंटिटी है जो कि किसी भी थीटा के लिए वैलिड होगा, तो क्या मैं कह सकता हूं कि ये left hand side term zero हो जाएगा बिकॉज ये साइन पाई बन के आएगा, ठीक है। ये जो टर्म है ये क्या बन जाएगा आखिरकार, ये बन जाएगा sine of pi, sine of pi zero होता है, ठीक है। और दोस्तों ये जो टर्म है, ये जो टर्म है ये नॉन जीरो टर्म होगा, ठीक है, इसकी वैल्यू कुछ भी रही होगी बट वो जीरो तो नहीं होगा आखिर, correct. Sine pi by an odd number will never give you a zero. तो दोस्तों इसका कहने का क्या मतलब है कि इस थीटा के लिए, इस थीटा के लिए हमारा जो आइडेंटिटी है वो किस कुछ इस प्रकार से दिखेगा, cot to the power two m pi by two m plus one, similarly two m plus one C three cot to the power two m minus two pi by two m plus one, next term will be two m plus one C five cot to the power two m minus four pi by two m plus one and so on, ठीक है। दोस्तों क्या मैं कह सकता हूं कि ये सेम चीज, ये सेम चीज आपको theta equal to two pi by two m plus one के लिए भी ट्रू होगा, right. So now if I put, now if I put theta as two pi by two m plus one, ये फिर से जाके ट्रू होने वाला है दोस्तों, ये फिर से जाके ट्रू होने वाला है। मैं यहां पे आपके लिए लिख देता हूं, करेक्ट। तो दोस्तों यहाँ कंक्लूजन क्या है? कंक्लूजन क्या है कि हमारा जो इक्वेशन है, हमारा जो आइडेंटिटी है, वो identity basically 0 equal to cot 2 to the power m theta. तो इस आइडेंटिटी को, इस आइडेंटिटी को हर वो एंगल थीटा सेटिस्फाइड करेगा जो कि होगा pi by two m plus one, two pi by two m plus one and so on दोस्तों, so on till m pi by m plus one, m pi by two m plus one, है कि नहीं, है कि नहीं दोस्तों? तो दोस्तों कहने का ये मतलब है कि अगर हम, अगर हम कॉट स्क्वायर थीटा को x मानने लग जाएं तो बेसिकली हमारे पास एक ऐसा इक्वेशन आता है जो कि मैं आपको x के टर्म में लिख रहा हूं। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, ये बहुत ही सुंदर सा सवाल जो है मैं आपके लिए सॉल्व कर रहा हूं। यहां पे आप देख रहे होगे कि एक पॉलिनोमियल इक्वेशन बन के आती है x के टर्म में, एक पॉलिनोमियल इक्वेशन बन के आती है x के टर्म में, जिसके रूट्स, जिसके रूट्स क्या होंगे, जिसके रूट्स होंगे cot square pi by two m plus one, cot square two pi by two m plus one and so on till cot square m pi by two m plus one, right. तो दोस्तों क्या यूज कर रहे हैं हम यहाँ पे, हम यूज कर रहे हैं ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ इक्वेशन का कंसेप्ट। तो मैंने क्या किया, धीरे धीरे कॉट स्क्वायर को, कॉट स्क्वायर थीटा को एक्स में बदल दिया और जहां पे हमारा थीटा, ये सारे थीटा रूट्स हुआ करते थे, वहीं पे अब cot square for the very same angles, cot square for the very same angles, they will start becoming the roots of that equation. जी हाँ दोस्तों, this is the beauty of, this is the power of transformation of equations when you are trying to solve this question. तो दोस्तों अब तो मामला साफ तौर पे आपको समझ में आ गया होगा कि इस प्रॉब्लम में हम लोग क्या करने की कोशिश कर रहे हैं। इस प्रॉब्लम में हम लोग इस इक्वेशन के रूट्स का सम निकालने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये जो लास्ट इक्वेशन आपको दिख रहा है जो मैंने x के टर्म में लिखा था, we need to actually find out इस इक्वेशन के सम ऑफ रूट्स। तो सम ऑफ रूट्स क्या होता है? सम ऑफ रूट्स होता है माइनस बी बाई, तो minus minus two m plus one C three by a, a हो जाएगा two m plus one C one, ये होगा हमारा आंसर। तो आइए सिंप्लीफाई करते हैं। तो सिंप्लीफाई करने पे ये बन जाएगा two m plus one C three by two m plus one C one.
तो इसको एक्सपैंड करने पे आपको मिलेगा two m plus one into two m into two m minus one by six, और नीचे two m plus one C one is just two m plus one. Okay, so two m plus one, two m plus one cancel out हो जाएंगे, यहाँ तक कि फैक्टर ऑफ टू भी कैंसिल होगा, तो आपका बन के आएगा m into two m minus one by three, right. दोस्तों इसको कंपेयर करो, आप इसको कंपेयर करो अपने राइट हैंड साइड से। राइट हैंड साइड में क्या है, राइट हैंड साइड में क्या है, m two m minus one alpha by beta, ठीक है। तो अगर आप कंपेयर करोगे, अगर आप इसको कंपेयर करोगे m into two m minus alpha by beta, तो जाहिर सी तौर पे अल्फा आपका वन है और बीटा आपका थ्री है, ठीक है। तो अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू हो जाएगी फोर। सो दोस्तों फोर निकल के आ गया हमारा इस सवाल का जवाब। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि ये सवाल एक्चुअली ट्रिग्नोमेट्री का था ही नहीं, ये सवाल आपके कॉम्प्लेक्स नंबर कंसेप्ट को टेस्ट कर रहा था, आपके बाइनोमियल एक्सपेंशन को टेस्ट कर रहा था, आपके ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ इक्वेशंस को टेस्ट कर रहा था। तो दोस्तों thank you so much for watching. आशा करता हूँ you have learned a lot from this video. Keep learning.